Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, क्या आप भी मेरी तरह अपने चेहरे के anchahe Baalon से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? बार बार वैक्सिंग threading कराने के लिए आपको बाहर जाना पड़ता है, जिसमें आपका टाइम एंड मनी दोनों ख़राब होता है। तो ऐसे में फ्रेंड्स, मैंने कुछ एक तरीका निकाला है जिस तरीके से मैं अपने घर में ही अब चेहरे के unwantedfacialhair होते हैं उनसे छुटकारा पा लेती हूँ, जिससे मेरी स्किन भी क्लियर हो जाती है और मेरे चेहरे पर किसी तरीके का साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। हाथों हाथ इंस्टेंटली हम इस रेमेडी से अपने facial hair remove भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आप भी इस रेमेडी को यदि ट्राई करेंगे। सो, इस तरीके से ये रेमेडी आपके चेहरे पर ग्लो भी लेके आएगी यदि आप इसे पूरे फेस पर अप्लाई करते हैं, एंड facial hair से आपको छुटकारा भी दिलाएगी। सो, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा फुल प्रोसेस जानने के लिए। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना एंड चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देरी किस बात की, चलिए आइए फटाफट से अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ मैंने सबसे पहले लिया एक क्लीन बाउल और उसमें मैं आधा चम्मच के करीब शहद यानी कि हनी जो हम सभी के घर में होता ही है उसे ऐड कर लूँगी। फ्रेंड्स, जो हनी होता है वो हमारी स्किन को बहुत अच्छे से नॉरिश करता है, पॉलिश करता है और वैक्सिंग के दौरान यदि हमारी स्किन ड्राई होने लगती है तो उसको भी ये हाइड्रेशन देता है। तो इसलिए आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ लिया है शहद। साथ ही फ्रेंड्स, एक चम्मच के करीब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दही, जो कि हमारी स्किन पर वाइटनिंग का भी काम करती है और चेहरे पर से जितनी भी धूल मिट्टी गंदगी होती है उसे दूर करती है। साथ ही फ्रेंड्स, आधा चम्मच के करीब इसमें ऐड करेंगे गेहूं का आटा, जिसकी हम रोटियां खाते हैं, हम सभी के घर में इजीली अवेलेबल होता है। ये हमारी स्किन पे से ईजिली हेयर जो होता है वो डीपली रूट से रिमूव करती है। साथ ही फ्रेंड्स, चेहरे पर यदि dead cells, white heads, black heads की प्रॉब्लम होती है तो उसको भी रिमूव करके स्किन के टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ बनाती है, facial hair को ईजिली रिमूव करती है। इसके बाद फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा कच्चा दूध ऐड करेंगे और इसका एक स्मूथ सा बना लेंगे पेस्ट। यहाँ मैं थोड़ा थोड़ा करके कच्चा दूध इसमें ऐड करूँगी, एक साथ मत ऐड कर दीजिएगा, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा एक एक चम्मच करके आप इसमें ऐड करेंगे ताकि ये गाढ़ा सा पेस्ट बन जाए और हमारी स्किन पे ईजिली रहे लगाने में। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ मैंने इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लिया है। फ्रेंड्स, इसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे जो कि है
जो कि है फिटकरी यानी कि एलम। फ्रेंड्स, जो एलम होती है, फिटकरी का पाउडर होता है, वो हमारे चेहरे के जो बाल होते हैं उनकी जो रूट्स होती है उन्हें वीक करता है, जिसके कारण हमारी हेयर ग्रोथ जो बहुत जल्दी जल्दी वैक्सिंग कराने के बाद आने लगती है तो उसे स्लो डाउन कर देती है।
सो फ्रेंड्स, आपने नोटिस भी किया होगा कि हम सभी के घर में वॉशरूम में फिटकरी ज़रूर पाई जाती है। बड़े लोग आज भी अपना फेस का जो शेव करते हैं उसके बाद फिटकरी लगाते हैं। यदि आपकी स्किन कट फट जाती है तो वहाँ पर भी फिटकरी लगाते हैं वैक्सिंग के दौरान, शेव के दौरान। तो फिटकरी का बहुत ही अच्छा रोल है हमारी स्किन पर।
तो उसके बाद फ्रेंड्स मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी कॉफ़ी पाउडर, जो कि हम सभी के घर में इजीली अवेलेबल है। आप यहाँ किसी भी कॉफ़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन पर वाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग का काम करती है। यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, स्किन बहुत ज़्यादा टैन हो गई है, तो कॉफ़ी पैक यदि आप अपने पूरे चेहरे पर लगाते हैं तो आपकी स्किन वाइटन अप न होती नजर आएगी आपको। तो इस तरीके से फ्रेंड्स सारी चीज़ों को अब आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा जो इसका पेस्ट होगा आपको टाइट रखना है ताकि स्किन में ईजिली लग जाए। तो चलिए आइए फ्रेंड्स, इसे फेस पर मैं कैसे अप्लाई करूंगी कि मेरे facial hair रिमूव हो जाएं, वो सब मैं आपको करके दिखाती हूँ। सो फ्रेंड, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं अपर लिप्स अपने जो हैं उन्हें रिमूव करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो जो अपर लिप्स का पोर्शन है जहाँ के हेयर्स हमें हटाने हैं, वो वाले पोर्शन को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और यदि आपको पूरे फेस के हटाने हैं तो आप पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। मीन्स जब भी आप इस होम रेमेडी को ट्राई करेंगे, इससे अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आप सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स मैं फिंगर की हेल्प से ही अपर लिप्स के जो हेयर है उन्हें हटाना है, तो उस वाले पोर्शन पर ही इसे मैं अप्लाई करूंगी। और आपको यदि जहाँ के भी हेयर हटाने हैं, ऐसा जैसे कि आपको अपने कान के पास के या फिर आपको आपके नोज़ के आसपास के डेड सेल्स रिमूव करने हैं, तो वहाँ पे भी इस वाले पैक को आप लगा सकते हैं। मैंने यहाँ अपर लिप्स वाले एरिए में थिक लेयर में इस पैक को लगा लिया है और आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से लग भी गया है। और इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसे कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए, जैसे कि विंटर्स हैं उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है सूखने के लिए, तो हम इसे सूखने देंगे। सो, मैं मिलती हूँ आपसे ब्रेक के बाद। तब तक आप वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ मुझे पाँच से दस मिनट करीब हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि ये जो पैक है ये होममेड वैक्स है, ये सूख चुका है। सो, इसे कैसे रिमूव करेंगे कि जिससे कि हमारा facial hair है वो रिमूव हो जाए रूट से। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले अपनी स्किन को एक फिंगर से नीचे की तरफ थोड़ा सा टाइट करना होगा और दूसरी फिंगर से ऊपर की तरफ करते हुए हल्का सा रब करते हुए आप इस पैक को जब रिमूव करेंगे तो कुछ इस तरीके से ये जो वैक्स है निकल जाएगा और इस वैक्स के साथ जो आपका स्किन का हेयर जो होगा वो भी निकल जाएगा। सो फ्रेंड्स सेम ही प्रोसेस आप दूसरी साइड करेंगे, थोड़ा सा टाइट हाथ से यानी हल्का सा प्रेशर निकाल लगाते हुए आप इस वैक्स को निकालेंगे। जब रब करते हुए तो आप देखेंगे कि एक उपटन की तरह ये जो वैक्स है निकल जाएगी और इसके साथ ही आपका facial hair भी निकल जाएगा। यदि आपकी स्किन पर डेड सेल्स बहुत ज़्यादा हैं तो वो भी इससे निकल जाएगा और स्किन को ये उस जगह को बहुत ज़्यादा स्मूथ एंड सॉफ्ट बना देगा। इस रेमेडी से आप अपने नोज़ के आसपास के वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स भी रिमूव कर सकते हैं। यदि आप इसे पूरे फेस पर लगाते हैं तो आपके facial hair सारे रिमूव हो जाएंगे और आपके चेहरे पर जितने भी डेड सेल्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगी। सो स्किन को काफ़ी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनाने वाली है होममेड वैक्स।
सो, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। एंड फ्रेंड्स, जब इस पैक को आप रिमूव कर देंगे तो अपनी स्किन को बहुत अच्छे से वॉश कर लेंगे नॉर्मल पानी से ही। सो, यहाँ एक वेट की हेल्प, वाइप की हेल्प से मैंने अपनी स्किन को क्लीन कर लिया है और उसके बाद आप अपना स्किन केयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। इसके बाद आप स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लेंगे, क्योंकि इस हेयर निकलने से हमारे जो पोर्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। यदि हम उसको मॉइस्चराइज करके उन पोर्स को लॉक नहीं करेंगे तो हमें एक्ने पिंपल की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपनी स्किन को हेल्दी एंड ग्लोइंग बनाने के लिए, अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा फर्म करने के लिए ये वाली रेमेडी आप जरूर ट्राई करिएगा। आपको आपके अनचाहे बालों से भी छुटकारा मिलेगा और आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा चमकदार भी बनेगी। सो आई होप फ्रेंड्स आज की रेमेडी आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मेरे चेहरे का ग्लो आप देख ही सकते हैं। आप भी इस तरीके का ग्लो पाना चाहते हैं, अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एंड फर्म बनाना चाहते हैं तो इस रेमेडी को आप भी ट्राई करिएगा। एंड वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके की और रेमेडीज देखने के लिए आप मेरे चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो जल्दी ही मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए। Thank you for watching, bye bye.